दोस्तों आजकल redmi एंड Xiaomi के फ़ोन्स के ऊपर एक जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत सारे लोग ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। कई सारे लोगों के मुझे मैसेज आया कि मेरा redmi 10 प्राइम है, मेरा Note 8 Pro है, मेरा Note 9 है, इसके ऊपर मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसको कैसे फिक्स करते हैं। प्रॉब्लम ये है कि आपके फ़ोन के ऊपर system UI not responding, security not responding, apps not responding, इस तरीके का आपको नोटिफिकेशन आता है और आपका जो फ़ोन है वो हैंग कर रहा होता है। तो इसको कैसे फिक्स करते हैं, बहुत ज़्यादा सिंपल है इसको फिक्स करना। किसी भी android फ़ोन के ऊपर, अगर आपके पास Xiaomi का फ़ोन है या फिर कोई और भी android फ़ोन है, सारे के ऊपर इसको फिक्स करने का जो तरीका है बिल्कुल सेम है और बहुत आसानी से आप इसको फिक्स कर सकते हैं। बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए एंड ये प्रॉब्लम फिर आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं देगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका जनरली क्या होता है कि आपका जो सिस्टम यूआई होता है वो नॉट रिस्पॉन्डिंग का मैसेज आ जाता है और आपका सिस्टम हैंग कर जाता है। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको जाना है आपके सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आपको ऐप्स नाम का ऑप्शन दिखता है, इस पर आपको टैप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स के ऊपर टैप करना है और यहाँ पे आपके फ़ोन के ऊपर जितने भी एप्लीकेशंस हैं जो आपने बाहर से इंस्टॉल किए हैं या फिर जो आपके सिस्टम के एप्लीकेशंस हैं, सारे का एक पूरा लिस्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। इस जगह पे अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिखता है, आप सर्च कर सकते हैं या फिर आप इस तरीके से ढूंढ सकते हैं। यहाँ पे आपको सिस्टम यूआई लिखा हुआ एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। सो सिंपल से आप इसको सर्च कर लीजिए और सिस्टम यूआई आप देख सकते हो यहाँ पे, इसके ऊपर आपको टैप करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, आपको नीचे में ऑप्शन देखने के लिए मिलता है क्लियर कैश का। इस पे आप टैप करेंगे, क्लियर कैश आपको चेक कर लेना है एंड ओके कर देना है। तो यहाँ से आपका सिस्टम यूआई का काम हो गया। इसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो system launcher होता है आपका, इससे भी प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे आपको system launcher लिख करके सर्च करना है। क्लियर डेटा का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लियर डेटा पे टैप करना है, लेकिन क्लियर ऑल डेटा आपको यहाँ पे नहीं करना है, सिर्फ क्लियर कैश आप यहाँ पे करेंगे। तो ये दो एप्लीकेशंस का हमने कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे एक और एप्लीकेशन जो प्रॉब्लम करता है वो है सिक्योरिटी ऐप। सिक्योरिटी का आपको सर्च करना है ऑप्शन एंड यहाँ पे भी आपको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलता है जिस पे आप जाएंगे, लेकिन आपको क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है। क्लियर कैश के ऊपर टैप कीजिए एंड ओके कर दीजिए। तो यहाँ से आपके जो तीन मेजर एप्लीकेशंस हैं जिनके वजह से ये प्रॉब्लम जनरली आपको देखने के लिए मिलता है, उसके कैश डेटा को आपने क्लियर किया है और यहाँ से आपका वो तीन एप्लीकेशन तो आपको परेशान नहीं करेगा। अब बात आती है कि अगर आपका कोई और एप्लीकेशन है जिसके ऊपर आपको ये प्रॉब्लम आ रही होती है तो उसको आपको कैसे फिक्स करना है। मान लो यार मेरा जो कैमरा है वो नॉट रिस्पॉन्डिंग पे आ गया है, या फिर मैंने कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है उस पर मुझे नॉट रिस्पॉन्डिंग वाला मैसेज देखने के लिए मिल रहा है। सिंपल सा तरीका उतना ही है, आपको यहाँ पे टैप करना है, उसके ऊपर क्लियर कैश कर लेना है। और अगर आप चाहते हो कि मैं एक एक करके ना करूँ, मैं पूरे कैश को एक साथ डिलीट करूँ, सारे जितने भी मेरे एप्लीकेशन हैं उनके, तो ये करना भी बहुत ज़्यादा सिंपल है।
इसके लिए आपको आपके फ़ोन के ऊपर जो प्री इंस्टॉल्ड आपको एक फ़ाइल मैनेजर देखने के लिए मिलता है उसको यूज़ करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे जाना है फ़ाइल मैनेजर के ऊपर। इसके बाद आपको जाना है आपके इंटरनल स्टोरेज में। यहाँ पे आपको android नाम का फोल्डर दिखेगा, इस पर आप टैप कीजिए। डेटा नाम का फोल्डर दिखता है, इस पर आप टैप कीजिए और यहाँ पे आपके सामने इस तरीके का एक मैसेज आता है, व्यू इन फाइल्स आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप टैप कीजिए। अब यहाँ पे आपको फिर से देख सकते हो आपका इंटरनल स्टोरेज खुल जाता है फाइल्स वाले ऐप के अंदर। इस पर आपको जाना है android के फोल्डर पे और यहाँ पे जो डेटा का फोल्डर आप देख सकते हो, इसके अंदर आपके ये सारे जो फाइल्स हैं यही आपके सारे कैश फाइल्स हैं जिनको आपको क्लियर करना होता है। तो इसके लिए सिंपल से आप क्या कर सकते हो, आप अपने पूरे जो android का फोल्डर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको सिंपल सा डिलीट कर सकते हैं या फिर आपको android के अंदर जो डेटा का फोल्डर दिखता है उस पर आप टैप करके उसको डिलीट कर सकते हैं। तो बेटर होगा कि आप सिंपल सा android का पूरा फोल्डर यहाँ से आप डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये एक नया फोल्डर ऑटोमेटिकली आपका सिस्टम यहाँ पे बना देता है। इसके बाद आपका फ़ोन पहले से ज़्यादा स्मूथ भी हो जाएगा और ये जो not responding वाला जो एरर, जो इशू आपको देखने के लिए मिल रहा था वो चीज़ भी यहाँ से पूरी तरीके से फिक्स हो जाएगी। सो, अगर आपके काम आए ये वाला वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, Subscribe नहीं करके रखा, Subscribe करें हमारे चैनल को ऐसे लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए। नोटिफिकेशंस को भी ऑल पे सेट कीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें।